स्वागत आपका बहुत बहुत और अभी शाम के साड़े चार हुई है और मैं जा रहा हूं साइक्लिंग पे आज थोड़ा काम था ओफिस का भी तो वह भी कंप्लीट किया लंदन में टेंप्रेचर भी अभी बढ़ने लग गया है मतलब आज जो टेंप्रेचर था एट डिग बाद या था और अब मैं जारो एक दूसरे पार्क में तो वहां पर देखता हूं कैसा माहोल है साइक्लिंग के लिए साही रहे गा है नहीं है वही क्या ट्रेफिक जाम लगा है लंदन में पहली बार देख रहा हूं मैं डेट साल होए रहते होए बड़ इतना बड़े ट्र अबस्तो एक दम आप लेफ इंसाइड में देखो इतनी गाड़े जाम लगी है अबस्तिक जैम के बीच में इतनी हॉंकिंग ओरी थी ना मुझे इंडिया की एक दम याद आ गई कि बीचात बातों इतनी होँगिंग बहुत साल एक टेट साल बात थोनिये इतनी सारी गाड़े एक साथ। होँंक कर रही थी। यार यहां का सिस्टम मुझे बहुत सही लगता है यह मतलब पैड़िश्टेण्स के लिए बना वाइं सिस्टम पूरा तो अगर यहां पे होगा ना तो देख सब गाड़े असे जाएगीं और हम 務ंद effe जा यहां चाही ऑ कि अधिकेनि टीरल के लिए से टो वहाँ सब गरने पर हम इसली जाह सटें यहां पर यह संकतना है पर एक सरे खर शेह कुल शाय। पर इस सिंगल की बीछ eh यार मेरे को एक दस दिन पर एक कोशन आया कि पहले मैं क्या सोचता था कि अगर जैसे ही मैंने पुश बटन किया तो सिगनल जल्दी जल्दी ग्रीन हो जाएगा में लिए पेडिश्टिंस के लिए बट यार फिर मेरे दूसरे साइड के माइन ने का कि यार ऐसा तो नहीं हो सक करें बॉक्स बॉक्स पर बटन इसको क्लिक करें ताकि उनका भी थुड़ा माइंड भटका रहे है आपका क्या कहने इस बारे में बताना कि अगर मैं गलत सोच नहीं या कुछ अलग तरीके सोच नहीं तो तो फाइनली मैं पार्क में आ गया हूँ और यहां पर सड़क अच जैसे ही मैंने बोला कि सर्दी कम है सर्दी बढ़ना स्टार्ट हो गई है तो मैंने ऑप्जब किया है कि द्यूरिंग डे टाइम ना ठंड कम रहती है बट जैसे से संसेट कास नहीं लगता ना सर्दी बढ़ने लगती है और यह पाक तो बहुत ही जादा चोटा है मतलब एक मिट लग रहा है और जो पिछले वीडियो बढ़ा है था बड़े वाले पार्क में गया था तो पार्क बहुत बढ़ा है और उसमें मुझे अप्रॉक्सिमेट ली दस मिट लगता है एक ग्राउंड कम्प्लीट करना में तो यार नेक्स टैंटो मैं या पर बिल्कुल नहीं कि में मैं में लगता है पार्क खेलने के लिए और च रहसने के लिए सफीड नहीं के लिए और सभी तो चुछ टार्लिट को ब described है तो उसमें लंदन ये इंट्रेस्ट्ट मेड देख रहा है यह बतारे यह ein पार छेहरे यह आपके पास फोलंद की एर्पोर्ट ऒथना सकते नwork betray लंदन के पार पर देखे टेर्ट के बारे इत्पोड टो बतार रहे हैं ब्यांद हिर कि क्रेफी एरपोर्ट के नाम से पॉपुलर है जो सिटी महीं है लंदन के अंदर ही है बाकी पांचो एरपोर्ट लंदन के आउट्सकर्स में है और मेजरिटी अफ दे एरपोर्ट्स पहले सीविलियन एरपोर्ट्स नहीं हुआ कर देते यह सेकंड वर्ल्ड वार टू के टाइम इसको मिलिटरी बेस की तरह यूस किया जाता था तो बाद में क्या हूँ इस मिलिटरी बेस को कर दिया सिविलियन एयरपोर्ट की तरह और फिर उसको नॉमल लोगों के लिए ओपन कर दिया काया और एक और एक और फेक्ट शेयर कर देता आपके साथ उसमें जो सिटी एरपोर्ट है ना वो 3-20 में इसका पुरा इवेंट है ना तो जब भी YouTube उपन करता हूं, शौट्स उपन करता हूं, कोई ने कोई इसका शौट दिखी जाता है, तो यार मतलब बड़े-बड़े लोग आ रहे, Bill Gates आएवे है, और Rihanna आईए है इस सिंगर, और मतलब बहुत सार डेलिगेट्स, foreign delegates और मैंने बुक पड़ ली है, आराउंड 10-15 मिट के लिए, और थोड़ा YouTube भी वाच कर लिया है, तो उसमें मुझे घृवराटी का शौट दिखा, उसमें वो बता रहा था कि, रेड बुल के आप पंचलाइन देखोगे, टेग लाइन, वो ही होती कि, रेड बुल गिफ्यू व विंग्स, सिंगल आई, तो उससे क्या हो, एक कस्टमर ने रेड बुल कमनी को स्यू कर दिया, कि मैंने इतनी बार रेड बुल पी है, बट मेरा भी तक विंग्स नी आया है, पंख नी आया है, और ये स्यू अनना मतलब कोट में जाके किया, और कोट के जज ने सोचा कि यहा तो मैं सोचा था, जैसे ही मैंने रील देखी, तो मुझे लगा यार, ये चीज तो मैगी के साथ भी होनी चाहिए, कि मैगी भी बोल किये कि दो मिट में मैगी तयार, बट ऐसा तो मेरे साथ अभी तक नहीं हुआ है, आपका क्या कहना है, बताना कॉमेंट बॉक्स में, या अपर ऐसी कोई कमपनी है, जैसा क्लेम करती है, और आपको लगता है कि यार, अगर इसको स्यू करेंगे तो अपने को बेनफिट मिलेगा, तो अभी शाम के साड़े 6 बच गई है, और मैं पार्क से निकल गया हूँ, अब थोड़ी ग्रॉश्री शॉपिंग करने जा रहा तो चलो आपको भी लेकर चलता हूँ, तो अभी मैं जा रहा हूँ लिडल, और सिवा जाओंगा टैसको, फिर एस्डा, और मैंने देखा है कि हर स्टोर में कुछ चीज़े अच्छी मिलती है, और सस्ती मिलती है, लिडल नो डाउट उसकी मतलब सस्ती चीज़े रखता है, बड़ टैसको के जो मुझे फ्रूट्स है बहुत अच्से लगते है, अश्टा भी नो डाउट सस्ता है, बड़ मतलब ऐसे हर स्टोर पर जाके आए ना, देखना पड़ता है कि कौन सी चीज सस्ती है, कौन सी अच्छी है, तो उस आपसे रिसर्च करना थभड़ा पड़ता अब यह सेम चीज मैं आपको दिखाते हूं किती रेट का मिलेगा, तो आपको फरक पता चलेगा, और इससे आपको पता चलेगा कि क्या चीज कहां पर सस्ती मिलती है, तो देखो मैं टैसको में आगया हूं और ब्रैंड अलगे गया ब्रैंड अगेगे और एक लीटर चार प्राइस का और क्लब काट प्राइस भी लगा देते हो ना तो तीन पॉंड का पड़ता है तो मतलब ब्रैंड एवन दो अलाग है बट एक लेटर का प्राइस आप देख रहो इतना बड़ा फरक है लेडल में आते था एक पॉइंट 1.99 का और यहां पर चार पॉइंट बात करते हैं कुछ नहीं जगह पर जाते तिल देन सब्सक्राइब करना मत बूलना है